27 दिनों से दिली बॉर्डर किसानों का आंदोलन जारी है और ऐसे में किसानों को कम कपाती ठंड से बचाने के लिए ड्राइफ फूट समेट कई तरह किसामगरी भीजी जा रही है बताए जा रहे कि करीब डेड़ कुइंटल सरसो का साग और मक्के की रोटी ट्रेन के जरिये दिली में आंदोलन कर रहे किसानों तक पहुचाई जाएगी किसान राज सिंग और बलवीर सिंग ने बताए कि वो भारतिये किसान यूनियन एकता डगौदा और समूगराम पंचायत की तरफ से पहले खेतों से साग तोड करके लाए और अब माताएं बहने साग को बरी काट रही है जिसे दिली भेजा जाएगा ताकि किसानों की सेहत पर कोई असर ना पड़े क्योंकि कम कपाती ठन पड़ रही है और पिछले 27 दिनों से किसान धरने पर बैठे हैं जो जित्तों तक पॉंचाया पॉंचाया जाने टेक नी बैठागे नहीं जरो मोदी सिरकार करूल बाव से नहीं देंदी आज जी जिसे आप दे मनों लेके याने साड़े प्रा उत्वेटे ने असी जिन्नी सेवा हुई उना जी करांगी डाट की अज ज़िए पार ती किसा जाब बिगाना खाश करके खानाएंगा है से आड़े वेचे मकी दी रोटी ते सरोंदा साग ची प्रसांद कर देशिए जेड़े साट एक शान परामाने एफ ते वह के मकी दी रोटी ते कंत दा सरोंदा साग खाना सीगा असे उना नहीं पोड़े